Yes we are live. साथियों नमस्कार, मैं असलम चोपदार फेसबुक लाइव में आप लोगों का और यूट्यूब लाइव में आपका हार्दिक स्वागत है। आज का जो लाइव है वो दो ज्वलंत मुद्दों पे है और ये जो लाइव आप लोग जो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो यूट्यूब पे, और अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पे, दोनों जगह लाइव किया जा रहा है। और आज आप लोगों को पता है केंद्र सरकार के द्वारा वैलिडिटी को लेके जो प्रमाण पत्र की जो वैधता है उसको लेके एक गाइडलाइन जारी की गई है। जो केंद्र के जो शिक्षा मंत्री है रमेश जी, उनके द्वारा एक बात रखी गई कि पहले भी ये बात एनसीटी के द्वारा लिखा गया था कि जो गाइडलाइन है वो लाइफ टाइम कर दी जाए, और उसी लाइफ टाइम के संदर्भ में आज उन्होंने स्पष्ट तौर से गाइडलाइन जारी कर दी है। और ये जो गाइडलाइन है इसको तुरंत प्रभाव से लागू करते हुए उन्होंने ये कहा है कि राज्य सरकार भी इसको मैंडेटरी रूप से इसको या आवश्यक रूप से लागू करे। और इसी के संदर्भ में केंद्रीय विद्यालय केवीएस बोलते हैं हम उन जिनको, उन्होंने भी इसको लागू कर दिया है। अब मुद्दे की बात यह है कि क्या ये वैलिडिटी बढ़ेगी, राज-, राजस्थान में इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। मुख्य बात यह है दोस्तों, राजस्थान में क्या प्रभाव पड़ना चाहिए, नहीं पड़ना चाहिए, क्या राजस्थान में रीट की वैधता बढ़ेगी। मेरा एक ट्वीट आया था जिसमें मैंने कहा कि यदि 2011 से इस प्रकार का मैटर उठता है, 2011 की भर्ती से ही उठता है, तो राजस्थान में जो रीट जैसी एग्ज़ाम है उसमें प्रभाव शून्य जैसा हो जाएगा, नई रीट की भर्ती जैसा। लेकिन कई लोगों ने लगा कि आप तो एक दिन पहले रीट की वैधता के जो प्रमाण पत्र की वैधता बढ़ाने के लिए बोल रहे थे 18 का, तो 18 का और 11 का बहुत बड़ा अंतर है। हालांकि 11 से कोई लोग नहीं आएंगे, ये भी मानते हैं कि जो 11 के जो सिलेक्टेड है या प्रभावी है, क्या राजस्थान में इसको लागू किया जाएगा राज-, राजस्थान में? तो दोनों तरफ से कमेंट आ रहे हैं। एक तो वो धड़ा बन चुका है राजस्थान में कि जो ये कहता है कि ये लागू होना चाहिए, दूसरा धड़ा ये कहता है कि नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो वैधता बढ़ाने के जो ग्रुप है उनसे भी मेरी बात हुई थी, उन्होंने जो केस लगाया था, क्योंकि जो कुलदीप जी बेनीवाल उनकी टीम ने जो लगाया था। देखो अब राजस्थान में इसके क्या प्रभाव पड़ेगा, मैं इसके संदर्भ में सरकार के जो अधिकारीगण हैं उनसे भी चर्चा की। उन्होंने स्पष्ट तौर से कहा कि ये जब केंद्र की जब गाइडलाइन है राज्य सरकार पर डिपेंड करता है, तो राज्य सरकार को इसमें कोई आपत्ति नहीं होगी, हो सकता है इसमें वैलिडिटी बढ़ाया भी जाए। रामतार जी reshuffle होगा भाई, बिल्कुल आप मुझे व्यक्तिगत कॉल करें। अनूप मिश्रा जी कह रहे हैं कि 2016 की सुप्रीम कोर्ट से जो हरी झंडी मिली उसका क्या हुआ? दोस्तों, हरी झंडी कई लोग ये कह रहे थे 2016 की भर्ती को लेके कि नेगेटिव कमेंट है, ये है, वो है। अब कल से सुनने में आ रहा है दो तीन ट्वीट लगातार 16 की भर्ती को लेके किया जा रहे हैं। तो दोस्तों, काम बोलता है तो काम करेंगे, काम के हिसाब से मुझे पता है किस प्रकार से कैसे काम करना है। 2016 का काम होगा, सीएम साहब ने मंजूरी दी है, तो आगे भी इसका काम को आगे बढ़ाएंगे। मैं वैधता के बारे में बोलना चाह रहा था। राजस्थान में वैधता बढ़ सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है। राजस्थान सरकार इसमें केंद्र सरकार के विपरीत नहीं जाए जाएगी, जहां तक मेरा मानना है, जिस प्रकार से मेरा आज संवाद हुआ था उस आधार पे। दूसरा बात यह है कि चलो राजस्थान सरकार के अलावा जो केस लगा हुआ है वो कितना इफेक्टिव है, हमें उस बात की भी, उस बात को भी देखना जरूरी है। जो केस लगा हुआ है इसमें उन्होंने रिस्पॉन्ड रिस्पॉन्डेंट रूप से एक चीज़ और उतारी है। उन्होंने क्या किया कि जो केवीएस सीटेट की जो चीज़ को उन्होंने पार्टी बनाया अपने साथ में, और उन्होंने इस जवाब देने के लिए, तो वहाँ पे ये केस थोड़ा प्रभावी बनता है। दूसरी बात, एक राज्य सरकार को ये है कि अगर राज्य सरकार, कई लोग कहते हैं कि तीन साल का उन्होंने नियम बनाया, देखो कई बार नियम बना दिया जाता है, जब उसमें विवाद नहीं होता तो वो नियम चलता है, कोई इश्यू नहीं होता, नो डाउट उसमें कोई इश्यू नहीं होता है जब नियम बना दिया जाता है। लेकिन उसी नियम को यदि कोई चैलेंज कर देता है, उन स्थितियों में कई प्रकार की बात आती है। अब मैंने सरकार के सामने एक बात ये रखी है कि यदि इस प्रकार का मैटर आता है तो पोस्ट कम से कम, कई लोगों ने बार बार ये कह रहे कि वही लोग लग जाएंगे जो 18 में लगे थे, वो चौपन हज़ार की भर्ती थी, 2016 में लगे थे, वो लोग आ जाएंगे। तो मैंने स्पष्ट तौर से ये बात, मैं भी ये कोशिश कर रहा हूँ, यदि राज्य सरकार इस प्रकार के नियम को लागू करती है तो एक प्रमाण पत्र से एक व्यक्ति का ही भला हो, यानी बेरोजगार के साथ छलवा ना हो, बेरोजगार के साथ किसी प्रकार का छल ना हो, कपट ना हो। और दूसरी बात, अब जो एक केस चल रहा है, अब जो एक केस चल रहा है जो कुलदीप जी बेनीवाल की इनकी टीम ने जो लगा रखा है, उस केस के बारे में आपको अवगत कराने की कोशिश करता हूं कि उस केस में क्या चीज़ है। हालांकि मेरे पास कुछ चीज़ें आई थी, देखो, जैसे कुलदीप जी बेनीवाल की टीम ने जो मुझे भेजा है कि उन्होंने कहा है कि जल्द ही जल्द ही हम इस मैटर में सीनियर एडवोकेट के पास भी जा रहे हैं, सीनियर एडवोकेट भी उतार रहे हैं दो, और सी टेट की तरफ से उनके वकील भी उतर चुके हैं, उनकी तरफ से, उनके पक्ष में सी टेट की तरफ से उनके वकील उतर चुके हैं। वकील का नाम उन्होंने माधव मिश्रा लिख रखा है, मित्रा या मिश्रा ऐसे कुछ है, वो उतर चुके हैं जो इस केस में उनको प्रभावी रूप से उनको बढ़त प्रदान कर रहे हैं। इसके अलावा केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के आदेश जो निश्चित रूप से उनके अकॉर्डिंग उन्होंने इस चीज़ को बात को रखा है। उन्होंने एक बात और भी कही है कि अगर वैधता बढ़ती है, अगर वैधता बढ़ती है तो इसमें 11-12 वाले लोग नहीं आएंगे निश्चित तौर पे। हो सकता है 11-12 वाले 10 साल पुराने लोग नहीं आए, इसको प्रेस मत करो। हो सकता है 11-12 वाले लोग निश्चित तौर पे नहीं आए, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन reet एग्जाम के बारे में मैं आपको कंफर्म न्यूज़ दूंगा, क्योंकि मेरी आज वापस चर्चा हुई है तो कई लोग जो, मेरी कोशिश ये है कि आप तक सही न्यूज़ बताने की कोशिश करूं। देखो, हमारा काम ये नहीं है, हम कोई वैधता बढ़ाने वाले नहीं है या हमारी तरफ से कोई बात रखने की बात नहीं है। इसमें डिसीजन क्या है सरकार को लेना होता है, इसमें राजस्थान सरकार का भी कोई ज़्यादा रोल नहीं है। कई लोग कहते हैं कि राजस्थान सरकार ये कर देगी तो गड़बड़ हो जाएगा, वो हो जाएगा। राजस्थान सरकार खुद निश्चित तौर पे केंद्र के गाइडलाइन को फॉलो कर रही है। वो नहीं चाहते किसी प्रकार का उनका विरोध हो, वो नहीं चाहते कि किसी भी प्रकार का इनका विरोध हो। उसी के तर्ज पे राजस्थान सरकार वैधता के लोग जो मैटर चल रहा है, रीट की जो वैधता का है, देखो आप लोगों को पता है डोटासरा जी आज से 15-20 दिन पहले ये कह रहे थे 10वीं 12वीं का हम एग्जाम करवाएंगे, जुलाई में लगभग निश्चित परीक्षा होगी। जब केंद्र सरकार ने 10वीं 12वीं का एग्जाम कैंसिल किया तो उन्होंने भी कैंसिल कर दिया। और इसी के तर्ज पे यहाँ पे जो आप जो वैधता की बात करें तो विचार कर रही है गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट को कोई किसी प्रकार से कोई है कि गवर्नमेंट इसको बढ़ाए ना बढ़ाए, लेकिन कोर्ट में भी वैधता वाला मैटर कमजोर नहीं है। दूसरी बात, हम बात कर रहे थे रीट के एग्जाम को लेके, रीट की वैधता से प्रभाव कितना पड़ेगा। प्रभाव हर जगह पड़ता है। प्रभाव सीधी सी बात यह है कि पिछली बार वेटेज की वजह से सेकंड लेवल में लोग मारे गए थे, वेटेज की वजह से जो लोग मारे गए थे वो लोग इस बार आगे आ रहे हैं, उनके नंबर ज़्यादा थे वैधता की वजह से। लेकिन मुख्य रूप से अगर वैधता बढ़ती है, वैधता जो बड़ा इशू बना हुआ है, मुख्य रूप से अगर वैधता बढ़ती है, वैधता का वैधता लोगों को दी जाती है केंद्र सरकार के अनुसार या फिर किसी अन्य अनुसार, जैसे हरियाणा में बढ़ गई एक साल कोविड की परिस्थितियों को मद्देनजर रखते हुए, 3 साल से कोई एग्जाम नहीं हुआ है, कोर्ट उनको कर दे, तो निश्चित तौर पे इतना बड़ा प्रभाव नहीं पड़ेगा जितना माहौल बनाया गया। लेवल फर्स्ट में लगभग लोग क्लियर हो चुके हैं। लेवल सेकंड में वेटेज की वजह से लोगों को ये लग रहा है कि किसी न किसी प्रकार से कोई दिक्कत है, तो वो लोग इस बार भी तैयारी कर रहे हैं। हो सकता है कि इस बार ज़्यादा नंबर आए, हालांकि दोनों प्रकार के अलग अलग मत है और अलग अलग प्रकार की बातें हैं। हाँ बिल्कुल, मैं कई लोग ये कह रहे हैं हमने मेहनत नहीं की थी कि आप पिछली बार हमारे नंबर ज़्यादा थे, 2016 वाले भी कई लोग ऐसे हैं कि उन्होंने नंबर ज़्यादा थे, इस बार उतने बने ना बने, उन्होंने ये कहा हमारी तैयारी हित बेरोजगारों का होना चाहिए। मेरा ये मानना है एक प्रमाण पत्र से एक व्यक्ति को एक बार नौकरी मिले रीट के संदर्भ में। अब कई लोग ये कह रहे हैं कि दो पेपर होंगे नहीं होंगे, ये एक और सवाल है। राजस्थान गवर्नमेंट एक ही पेपर करवा रही है। कई लोग कह रहे हैं कि रीट के बेस पे नौकरी मिलती है, वो केंद्र का मामला रीट के बेस पे उनके केंद्र पे वैधता के वो सॉरी एलिजिबिलिटी टेस्ट है, एक पात्रता परीक्षा है, पात्रता परीक्षा यहीं पे है, रीट के बाद में अलग फॉर्म खोले जाते हैं, उसके बेस पे नौकरी होती है, रीट का वेटेज जोड़ा जाता है, वो मैटर अलग नहीं है, लगभग मैच करता है। दो पेपर की कई लोग ये कह रहे हैं कि दो पेपर हो सकता है नहीं हो सकता है, तो राजस्थान गवर्नमेंट अब इसको लेट नहीं कर रही, हो सकता है आगे दो पेपर कर दे, आगे की कोई प्ला, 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 प्लान कर दे दो हज़ार ग्यारह बारह के हिसाब से, लेकिन वर्तमान के संदर्भ में कोई इस प्रकार की लेट नहीं करना चाहती इस एग्जाम को लेके। अब जो बड़ी बात है रीट की डेट को लेके, दोस्तों मैंने कल आपको अवगत कराया था कि जुलाई में एग्जाम नहीं होगा, तो आज इस बात को वापस मैं दोहरा रहा हूं, जुलाई के साथ साथ अगस्त में भी एग्जाम नहीं होगा। जिस प्रकार से यहाँ पे बातें हैं, हमने संपर्क करने की कोशिश की थी, जो बोर्ड के अध्यक्ष है जाडोली साहब ने, उन्होंने स्पष्ट तौर से ये कहा है कि अभी इस प्रकार की कोई चर्चा नहीं हुई है, इस पे फैसला माननीय शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह जी डोटासरा जी लेंगे। और उन्होंने कहा कि सितंबर से पहले पॉसिबल नहीं है। ये एक बड़ी बात है क्योंकि तैयारियां उनको करनी है, फैसला मंत्री लेवल पे लिया जा रहा है, लेकिन तैयारियां उनको करनी है। तो सितंबर अक्टूबर के लगभग, कई लोग सितंबर का जैसे बोल रहे हैं निश्चित तौर पे, तो मैं सितंबर को श्योर नहीं मान रहा हूं, संभवतः सितंबर के पश्चात एग्जाम हो और उससे पहले होना, जिस प्रकार की तैयारियां नहीं है उसके अंतर्गत ये मान के चल रहे हैं कि ये थोड़ा डिले हो सकता है। और आज भी मैंने चर्चा की थी तो उन्होंने बातों बातों में उनके मुंह से अक्टूबर निकला था। तो अब दूसरी बात ये है कि एग्ज़ाम कब होगा, कैसे होगा। तो दोस्तों पेज, मेरा पेज है, यूट्यूब का जो चैनल है या फिर ट्विटर अकाउंट है, छोटे मोटे बातें मैं ट्वीट कर देता हूं, तो ट्विटर अकाउंट पे इन पे आपको जानकारी मैं साझा करने की पूरी कोशिश करता हूं, उन पे जानकारी पूरी साझा कर देता हूं। तो देखो दोनों प्रकार के कमेंट आ रहे हैं, वैधता बढ़नी चाहिए, कई लोग कह रहे हैं वैधता से हमें नुकसान होता है हमारी तैयारी। दोस्तों कंपटीशन का ज़माना है, कंपटीशन का दौर है, अब सरकार को फैसला लेना है इस मैटर पे। जो न्यूज है, जो खबर है, वो हमारी कोशिश है कि आप तक सबसे पहले पहुंचाए। जो एग्जाम की जो डेट है, Reet level 2 2018 waiting plus reshuffle आएगा दोस्तों, इंतजार करें।
एक अब एक और मुद्दा 2016 की भर्ती को लेके, कई लोग जो 2016 की भर्ती को लेके इस प्रकार के बयान दे रहे थे कि नेगेटिव है और है ऐसे है, वो कल की जैसे लाइव देने के बाद में ये बोलने लगे हमारे तीन तारीख को मंत्री जी से बात हुई थी, सीएम से बात, सभी भर्तियों का मैटर मैं रख दूं यार, क्या फर्क पड़ रहा है। काम करो एक में, क्रेडिट उसी का लो जिसमें आप जिसमें आप सहभागी हो, जो काम होता है उसमें बोल देते हमारा प्रयास सफल हुआ। एडिशनल एडिशनल में एसएलपी लेगी गवर्नमेंट। बस कई लोग ये आज मीटिंग की थी, मैंने ये सुना था एडिशनल को लेके कि ऑर्डर को लागू किया जाए। दो महीने हो गए, कोविड में ज़्यादा भी टाइम हो सकता है, तीन महीने का टाइम वैसे होता है, तो इसका कोई बड़ा इश्यू नहीं है। विनोद जी बिल्कुल बिल्कुल, समंदर सिंह जी वैलिडिटी की बातें हैं। इसके अलावा दो भर्तियां और है। त्याग पत्रित वाला जो मामला है दोस्तों, इसमें कई लोग ये कह रहे हैं कुछ नहीं होना है, आप देखना इसमें भी बहुत कुछ होगा, इंतजार करें। जहां पे भीड़ होती है वहां पे बहुत सारे लोग खड़े हो जाते हैं, ये कह देंगे मैं भीड़ के साथ हूं, लोग चाहिए। मैंने ऐसे ऐसे मुद्दे चुने हैं, ऐसे ऐसे मुद्दे उठाए हैं जहां भीड़ नहीं थी और काम किया, काम करवाया और उसी के तर्ज पे आगे बढ़ाया। और आज भी मैं कह रहा हूं, चाहे 2013 का बैकलॉग जुड़ाना हमारी टीम के मेंबर साथ थे, 2016 की भर्ती जिसके बारे में लोग ये कह रहे थे भर्ती खत्म हो चुकी है, पद लैप्स हो चुके हैं, उनको डीओपी का सर्कुलर 2018 को चैलेंज करवा के जिता के निकलवा के ले गए। इसके अलावा 2016 की भर्ती को खड़ा किया है, आज नौकरी मिलेगी, इंग्लिश हो चाहे साइंस मैथ का मैटर हो, चाहे 2017 संस्कृत विभाग का, ये लोग तो ऐसी डम्मी याचिका लगवा के केस तक करवा दिया था। चाहे बीएड बीएसटीसी का विवाद देख लेना, अब त्याग पत्रित वाला मामला भी देख लेना, जिनके जिनमें युवा को मौका मिलेगा। फर्स्ट ग्रेड की भर्ती के बारे में काफ़ी युवा मुझे कॉल कर रहे थे, तो दोस्तों मैं फर्स्ट ग्रेड की भर्ती के बारे में आपको अवगत करा देता हूं। सरकार से जैस, जैसे ही मेरी मुलाकात होती है इसमें पूरी बात रखूंगा और मेरी कोशिश होगी कि 24 दिसंबर वाली बातों को उनको याद दिलाऊं। फर्स्ट ग्रेड की भी भर्ती पे जोर लगाऊंगा। पटवारी का एग्जाम जल्द उसकी डेट फाइनल हो। पटवारी की भर्ती को लेके संख्या बहुत ज़्यादा है लेकिन कोई मुद्दा नहीं उठाता है। अब मुद्दा भी उठाएंगे, एग्जाम भी करवाएंगे और जल्द से जल्द आप सभी लोगों को चयनित करवाने की कोशिश करेंगे। शुक्रिया, शुक्रिया जितेंद्र जी। अब आपके कमेंट्स है, मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। रीट के पद को लेके बत्तीस हज़ार पद है दोस्तों, इकतीस हज़ार के पदों की घोषणा हुई थी, बत्तीस हज़ार के लगभग सरकार कर रही है। हमारी कोशिश ये है कि जब दो साल से पद में वृद्धि हो, दो साल से अगर भर्ती नहीं हो पा रही है तो उसमें पदों में वृद्धि हो ताकि ये फ़ायदा हो। और इसके संदर्भ में जल्दी मैं मुलाकात करूंगा शिक्षा मंत्री जी से, तो आपकी सारी बातें रखने की कोशिश करूंगा। इंटर्नशिप का जो मामला है, जो बीएड बीएसटीसी के जो युवा साथी बार बार मुझे बोल रहे हैं, वो भी मैं अवगत करूँगा। हालांकि मैंने उसके लिए मैंने लेटर तैयार कर रखा है।
बीएड गई, बीएड तो गई बाहर, बीएड कभी नहीं जाएगी मित्र, चाहे मुझे कितना ही बड़ा एडवोकेट खड़ा करना पड़े, सुपर सीनियर कर उतारना पड़े, चाहे कितने ही मुद्दे, हम हारेंगे नहीं। बीएड वाले तैयारी करो जम के लेवल फर्स्ट की। कई लोग गुमराह कर रहे हैं ताकि तैयारी नहीं है, लेकिन उनको पता चल जाएगा क्या होना है। बीएड बीएसटीसी विवाद में बीएड वाले अवश्य जीतेंगे दोस्तों, निश्चिंत रहे इस चीज़ को लेके, किसी को घबराने की आवश्यकता नहीं है। कई लोग बीएड बीएसटीसी को हवा में तोल देते हैं, कुछ ही बातों को कहीं कहीं बोलते हैं, कुछ भी बोलने दो, राज्य सरकार भी अपने साथ आके खड़ी होगी, आप चिंता ना करें। जल्दी आप, आपको ये चीज़ें देखने को मिलेगी। कुछ चीज़ें, कुछ चीज़ें करके दिखाने में स्वाद आएगा, इंतजार करें। सेकंड ग्रेड की बात रखूंगा दोस्तों। रीट एग्जाम सितंबर अक्टूबर से पहले होना पॉसिबल नहीं है, यानी जो जुलाई अगस्त का बोल रहे थे तो जुलाई अगस्त में एग्जाम नहीं होगा। पोस्टर हटा के 2016 का जो मैटर है उसमें मैं कोशिश कर रहा हूँ, अभी चर्चा नहीं हुई दोस्त, पहले मैं ये कोशिश कर रहा हूँ कि इसमें पूरी अप्रूवल मिल जाए, फिर मैं पोस्टर हटाने की बात रखूँगा। 2016 साइंस मैथ के जो मैटर है मैं चाहता हूँ कि अंतिम पद तक भरे जाए। हेमराज बैरवा जी देख रहे हैं तो आपको शादी की बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपने लॉकडाउन में शादी की है दोस्त। एडिशनल, एडिशनल बात रखूँगा। वैधता, वैधता के बारे में बोल चुका हूँ, कई लोग इसको अन-, अन्यथा ना ले। दो प्रकार के लोग हैं जो वैधता बढ़ाने वाले भी हैं और मुझसे वो भी जुड़े हुए हैं जो नहीं बढ़ाने वाले भी हैं। तो लंकू का कुछ करो, लंकेश ऐसे चलता रहेगा, छोटा बच्चा ही अपना। कोशिश करता हूँ रमजान खान जी कि सभी को उर्दू की पोस्टें अभी मैंने पूछी नहीं है, सब्जेक्ट वाइज पोस्टें पूछी नहीं है और जल्दी पूछ के बताऊंगा। आप सभी लोग जुड़े, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों के बीच में जो भी जानकारियां हैं मैं साझा करता रहूंगा, चाहे ट्विटर के माध्यम से है, चाहे आप छोटी-छोटी बातें ट्वीट के माध्यम से आप नोट कर लीजिए, कई बातें ट्वीट पे डाल दी जाती है, कई बातें आप लोगों के बीच में फेसबुक के माध्यम से कोशिश करता हूं। हालांकि आपको पता है कोविड की परिस्थितियों की वजह से टीम सभी अपने घर पे थी, अब वापस टीम एक्टिव हो जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। थोड़ा मैं भी इस कोविड की परिस्थिति से गुजरा था, परिवार में ही चाचा को कोविड हो गई थी, उस वजह से मुझे भी काफ़ी दिनों से रुकना पड़ा था हॉस्पिटल में, कुछ ऐसी ज़िंदगी बीच में। शुक्रिया विनोद जी। हाई नहीं, हाई कोर्ट का मामला एक अलग आ जाता है दोस्त, हाई कोर्ट का मामला अलग आ जाता है। बाकी सभी में ईडब्ल्यूएस के फार्म अब सभी के खुलने शुरू हो जाएंगे। सभी के कई लोग कहेंगे फार्म खोलने के लिए हम अपील करते हैं, फिर ये कह देंगे फार्म खोल के जो काम हो रहा है उसमें वो कह देंगे हमारा प्रयास सफल हुआ, हमने फार्म खुलवा दिए। ये फार्म तो खुलेंगे सभी के ईडब्ल्यूएस की वजह से, आप चिंता ना करें दोस्तों। अब रीट की भी विज्ञप्ति आएगी, संशोधित विज्ञप्ति में सारे विचार चल रहे हैं, सारी बातें आप लोगों के सामने साझा करूंगा जल्दी। बीएसटीसी वाले तैयारी करें, चिंता ना करें, मेहनत करें, कंपटीशन करें, बीएड वाले शामिल होंगे, क्या फ़र्क पड़ता है। आपको एक सीट चाहिए, उसके लिए आप लड़ाई करें। 14% जल्दी मैं कोच आपको अच्छी कोशिश करूँगा कि आपकी आपके लिए कुछ अच्छा हो और कोशिश मैं कर रहा हूँ दोस्तों। बार बार बोल रहा हूँ, आपकी टीम भी अच्छा कर रही है, गोविंद जी मीणा हो चाहे ढाका जी हो, उन्होंने वाकई में मेहनत कर रहे हैं और जल्द ही मैं सरकार लेवल तक, देखो मैं जब बात रखता हूँ तो चौदह परसेंट मेरे माइंड में होती है। जब कल भी मैंने जब पूरी चीज़ें रखी थी फाइल्स में, उनमें चौदह परसेंट का मामला था और आज भी आज भी मैं आपको कह रहा हूँ कि ये रखूँगा। दीपक जी सांवरिया जी जुड़ चुके हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग जब जुड़ते हैं, आप लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। दोस्तों मेरी कोशिश रहेगी आपकी हर चीज़ आपको सही तथ्य के साथ रखने की कोशिश करता हूं। और जो वैधता को लेकर बार बार सो सवाल उठ रहे थे, तो वैधता के बारे में आपको मैं साझा कर चुका हूं पूरे लाइव के इस माध्यम से। आप सभी लोग जुड़े, उसका बहुत बहुत शुक्रिया। शुभ रात्रि, शुभ रात्रि, शुभ रात्रि। जय हिंद, जय भारत।